बोलीवूट सूपरस्टार सल्मान खान फिलाल अपनी फिल्म भारत की शूटिंग में व्यस्त है पिछले दिनों फिल्म के सेट से एक तस्वीर भी शियर की गई जिसमें सल्मान खान नजर आ रहे थे फिल्म के अलावा वो जल्द ही एक और टीवी रियलिटी शो करने वाले हैं जिहां सल्मान खान करीब 10 साल के बाद अपना शो 10 कादम लेकर आ रहे हैं वापस से कुछ दिनों पहले ही खबर आई थी कि उन्होंने शो की शूटिंग शूरू कर दिया है साथ ही इस शो का प्रोमो शूट कर लिया गया है और टेली कास्ट में हो चुक है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक शो के लिए सल्मान खान को काफी मोटी रकम दी जा रही है दो सीजन होस्ट कर चुके सिल्मान खान इस शो का तीसरा सीजन काफी समय से करना चाह रहे थे लेकिन उनकी फीज को लेकर दसका दम के मेकर से बात नहीं बन पा रही थी मीडिया में जो खबरे चल रही हैं उसके मताबिक शो के 26 एपिसोड की शूटिंग के लिए सिल्मान खान को कुल 78 करोड रुपे मिलेंगे यानि के दोस्तो हर एपिसोड के लिए 3 करोड रुपे जी हाँ दोस्तो 3 करोड रुपे सोच के देखो एक आम आदमे अपनी पूरी लाइफ में नहीं कमा पाता इतने रुपे लेकिन एक बोलिवुड एक्टर वो एक ही एपिसोड में कमा लेते हैं बताया जा रहा है शो के आयोजग पहले उनकी फीस को लेकर एगरी नहीं थे लेकिन पिछले साल ही दोनों पार्टीज ने सल्मान खान की फीस सैटल की जिसके बाद शो को फिर से लाने की प्रक्रिया शुरू हुई अभी ये शो किस दिन दिखाया जाएगा इस पर मेकर्स विचार कर रहे हैं वहीं इस बार स्क्रिप्टिंग में थोड़ा बदलाव किया गया है पिछली बार जहां शो में कई सारे बोलिवूट से लेप्स को इन्वाइट किया गया था वहीं इस बार इसमें केवल आम आदमी ही इससा लेंगे आईपिल के क्रेज को देखते हुए शो का टेलिकास्ट आईपिल के बाद ही होने के आजार है तो दोस्तों आप बताओ कि क्या आप दस का दम सीजन 3 के लिए एकसाइटीड हो या नहीं आप अपनी राइ नीचे कमेंट सेक्शन में चुरूर शेयर करें और वीडियो पसंद देए तो लाइक करना ना भूलें और अभी तक भी बोलिवूद टोक को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और वो पहल आइकन भी प्रेस कर देता कि आप आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन पासकें तो फिलाले शूडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स शूडियो में